हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का zoomjob India के यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, Subros limited के Manesar प्लांट में vacancy आई है, जिसके लिए इसमें इंटरव्यू है 2 सितंबर 2020 को। एलिजिबल ब्रांच है इंटरव्यू देने के लिए mechanical engineering, production, automobile and RAC. और जिन्होंने डिप्लोमा 2018, 2019 या 2020 में पास किया हुआ है वही इंटरव्यू दे सकते हैं। जो 2020 वाले हैं, जिनका डिप्लोमा 2020 में कंप्लीट हो गया होगा, केवल वही इंटरव्यू दे सकते हैं। और जिन्होंने अप्रेंटिसशिप नहीं की है वही एलिजिबल होंगे इंटरव्यू देने के लिए। जिन्होंने अप्रेंटिसशिप कर ली है वो इंटरव्यू नहीं दे सकते हैं। आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए 18 ईयर। आपका जो मिनिमम रिजल्ट होना चाहिए डिप्लोमा में ओवरऑल 60% होना चाहिए या इससे एबव होना चाहिए। रिपोर्टिंग टाइम है आपका 8:30 AM। दोस्तों, Subros limited में ज्वाइन होने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। कुछ फ़ायदे मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप Subros limited में ज्वाइन होते हैं तो आप दो ही साल में, केवल दो साल में एई बन जाते हैं। और एई बनने के बाद आप कोई और कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी सैलरी मिलेगी। और दोस्तों बता दूं कि इसमें जो सैलरी आपकी रहेगी, फर्स्ट ईयर आपकी सैलरी रहेगी दस हज़ार प्लस आठ सौ, जो आपका आठ सौ वो आपका अटेंडेंस अवार्ड है। सेकेंड ईयर है आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार प्लस आठ सौ, आठ सौ इसमें अटेंडेंस अवार्ड है। उसका सेकेंड थर्ड ईयर जो आपकी सैलरी रहेगी वो सोलह हज़ार रुपये रहेगी प्लस आठ सौ इसमें अटेंडेंस अवार्ड है। इंटरव्यू वेन्यू है Subros limited, plot number तीन सौ पंचानवे छियानवे, sector eight, I M T Manesar, Gurgaon. दोस्तों इसमें कैंटीन फैसिलिटी अवेलेबल है, ट्रांसपोर्टेशन है, बाकी प्लांट बिल्कुल एसी प्लांट है और डस्ट वगैरह बिल्कुल नहीं, बिल्कुल यहाँ पे क्लीनिंग आपको मिलेगी, काम करने का बिल्कुल स्वच्छ वातावरण है। यदि आप सुब्रोस को ज्वाइन करते हैं तो आपका करियर बहुत ही बेहतरीन हो जाएगा, क्योंकि Subros limited में इतनी सारी ट्रेनिंगें कराई जाती हैं कि आपको प्राइवेट सेक्टर का और प्राइवेट सेक्टर में बनने वाले प्रोडक्ट का सारा नॉलेज बहुत अच्छे से हो जाता है। इसमें केवल बॉय स्टूडेंट ही अलाउ हैं, फीमेल कैंडिडेट इसमें अलाउ नहीं है। इसके लिए जो आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है, आपको डिप्लोमा के सभी सेमेस्टर की या फिर सभी ईयर की मार्कशीट की फ़ोटो कॉपी सबमिट करनी है, टेंथ एंड ट्वेल्थ की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट की कॉपी सबमिट करनी है। जिन्होंने टेंथ के बाद डायरेक्ट डिप्लोमा किया है वो टेंथ की और डिप्लोमा की कॉपी जमा करेंगे, उनको ट्वेल्थ कर, जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो इसमें आधार कार्ड की कॉपी जमा करना है, दस आपको फ़ोटो लेके जाना है और आपको कैंसिल चेक एंड पासबुक की कॉपी लेके जाना है। जो बंदे तुरंत ही या फिर दो चार दिन में ज्वाइन कर सकते हैं, केवल वही इंटरव्यू दें। Subros limited बहुत ही बड़ी कंपनी है, Manesar का प्लांट बहुत ही बड़ा है, इसमें सत्रह सौ मैन पावर है जो कि कंपनी रोल पे है, इसलिए यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी निकलती रहती हैं। सीटें जो है आपको बहुत सारी, बहुत बड़ी मात्रा में है। यदि आप यहाँ पे इंटरव्यू देने जाते हैं तो आपका नाइन्टी परसेंट है कि आपका सिलेक्शन हो ही जाना है। दोस्तों ये मौका बिल्कुल मत गंवाइए, आप ज्वाइन कर ही लीजिए। इसमें दिया गया है best regard Anil Sharma. Friends, वहाँ पे जो रिक्रूटमेंट एचआर हैं उनका नाम है मिस्टर अनिल शर्मा जी। वो बहुत ही अच्छे इंसान है। यदि आपको नौकरी की ज़रूरत है तो वो बिल्कुल आपका इंटरव्यू लेते लेते समझ जाएंगे कि ये बंदा ज्वाइन कर सकता है या नहीं कर सकता है, या इसको नौकरी की ज़रूरत है या फिर नहीं ज़रूरत है। वो केवल और केवल जिनको ज़रूरत होती है उन्हीं बंदों को नौकरी देते हैं। धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching.